हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर सेवन और इसमें हमें पढ़ना है लाइट, शेडो एंड रिफ्लेक्शंस के बारे में पढ़ना है। पहला question, the diagram shown in the object O. तो पहला ऑब्जेक्ट जो है वो यहाँ पे है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, व्यूड यूजिंग टू मिरर, दो मिरर यूज़ किए गए हैं, एक मिरर यहाँ पे है, एक मिरर यहाँ पे है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, a person looks into the mirror, तो एक पर्सन मिरर में देखता है। At which position image O seen, तो ओ कहाँ पे बनेगा, ओ आपका बनेगा डी पोजीशन पे, यहाँ पे। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, D point पे बनेगा। Question number two, which of the following are the properties of image formed by plane mirror. तो प्लेन मिरर में जो आपका इमेज बनता है उसकी प्रॉपर्टी क्या होती है? The image is at same distance of the object, बिल्कुल ठीक है। इमेज इज अपराइट, बिल्कुल ठीक है। और इमेज जो होता है वो लेटरली इन्वर्टेड होता है, ये भी ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा option number D. The diagram shows two divergent rays light from an object O reflected from a plane mirror, at which position image will be formed. Image कहाँ पे बनेगा? देखिए ये वाली जो लाइन है वो यहाँ पे डायरेक्ट आएगी ऐसे, ठीक है, और ये वाली लाइट जहाँ से रिफ्लेक्ट हो रही है ये यहाँ पे जाएगी, तो आपका जो इमेज बनेगा ना वो क्यू पॉइंट पे बनेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Q. Question number four, a girl is four metre away from plane mirror, if she moves four step closer to mirror, यानी कि एक कोई लड़की है जो फोर मीटर दूरी पे खड़ी है मिरर से, और अगर वो उसके पास में जाती है तो क्या होगा, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। What happen to the size of image of the mirror, consider that she can complete image of the both cases. तो देखिए यहाँ पे देखिए ये मिरर है, मिरर से चार मीटर की दूरी पे है। अगर ये मिरर के पास में जाती है तो क्या होगा, इसका इमेज की साइज जो होगी वो हमेशा क्या होगी, जितना ये है उतना ही इसमें भी दिखाई देगा same. Question number five, a plane mirror reflects a pencil of light to form real image, then the pencil light incident on the mirror. अगर रियल इमेज बन रहा है तो क्या होगा, वो आपका होगा कन्वर्जेंट मिरर। अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पे किस तरीके की आपकी शेडो बनेगी ये आपको जानना है। देखिए ये तो रिंग इसके पीछे है, तो ये बुक की शैडो तो यहाँ पे पूरी की पूरी छप जाएगी, तो ये रिंग की शैडो आपकी यहीं पे बनेगी, लेकिन वो दिखेगी नहीं आपको क्योंकि इस पर लाइट पड़ी नहीं रही है। तो इसका शैडो जो बनेगा वो बनेगा option number C. Question number seven, question ये कह रहा है कि एक ग्लास है, ग्लास के ऊपर लाइट डाली जाती है तो क्या होता है, इसमें आगे हम पढ़ेंगे। तो देखिए इसका जो पहला ऑप्शन है, it is not night time at the light is not strong enough, the glass is transparent. और देखिए शैडो इसलिए नहीं बना क्योंकि जो ग्लास था वो ट्रांसपेरेंट था, और ट्रांसपेरेंट वाली चीज़ों के शैडो जो होते हैं वो नहीं बनते हैं। तो इसका आंसर बनेगा option number C. Question number eight, आपको ये बताना है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका ट्रू है।
The image form by pin hole camera is inverted because light travels in straight line. तो ये बात बिल्कुल ठीक है, यही ऑप्शन इसका सही है। जो पिन होल कैमरा होता है उसकी जो इमेज होती है वो इन्वर्टेड होती है क्योंकि जो लाइट होती है वो स्ट्रेट लाइन में आपकी ट्रेवल करती है। क्वेश्चन नंबर नाइन, देखिए इसमें तो आपका फिलअप्स है तो ये आपका सी ऑप्शन होगा। All the number of object such as kites, bird, aeroplane move in space but their shadow is not seen on the earth. This is due to reason. Question क्या कह रहा है कि जब बहुत सारी चिड़िया ऊपर उड़ती हैं, आसमान में उड़ती हैं, तो उनके शैडो नहीं बनते, वो किस वजह से नहीं बनते? अम्ब्रा की वजह से नहीं बनते। The reason is complete darkness, तो ये आपका हो जाएगा डार्कनेस। सेकंड पॉइंट पे not able to reach the earth, the reason of the partial brightness, यहाँ पे हो जाएगा ब्राइटनेस। और फोर नंबर पे आपको हो जाएगा penumbra, penumbra. Question number ten, which of the item shown above will allow you see around a corner from where you are standing. तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड ओनली। देखिए अगर आप कॉर्नर पे खड़े हैं तो आप इस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, ठीक है। और ये क्या है? ये आपका है पेरिस्कोप। पेरिस्कोप इसको यूज़ किस लिए किया जाता है? जो कॉर्नर्स वाली चीज़ें होती हैं उनको देखने के लिए यूज़ किया जाता है। और ये जिस प्रिंसिपल पे काम करता है उसे कहते हैं रेक्टिलिनियर प्रोपगेशन ऑफ लाइट और रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। तो जो आपका पेरिस्कोप होता है ये किस प्रिंसिपल पे काम करता है? Rectilinear propagation of light, of light और साथ ही साथ रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट पे ये वर्क करता है, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट पे वर्क करता है पेरिस्कोप। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी, कॉर्नर्स की चीज़ों को देखने के लिए। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, a student views an object O reflection in a plane mirror, which is the correct ray diagram. तो इसमें से करेक्ट रे डायग्राम कौन सा है? तो ये है आपका option number B, option number B. Question number twelve, question number twelve क्या कह रहा है कि देखिए इस क्वेश्चन को समझिए। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पी एक लड़की है और इसकी चार सहेलियां इस साइड में हैं और यहाँ पे एक दीवार है, तो क्या ये इधर देख पाएगी? नहीं देख पाएगी। लेकिन अगर यहाँ पे एक मिरर लगा दिया जाए तो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि कितने लोगों को ये यहाँ से देख सकती है, तो ये चारों लोगों को देख सकती है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फोर। बस ये क्वेश्चन यही था। थर्टी नंबर, चलिए question number thirteen, Vijay put some water into four cups made of steel, porcelain, glass, frosted glass respectively, which one of these cups allow to him level of water clearly. तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि चार ग्लास बने हुए, एक स्टील का है, एक पोर्सलेन का है, एक ग्लास का है, एक फ्रॉस्टेड ग्लास का है। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि किसमें हम जो पानी है कितना भरा हुआ वो देख सकते हैं, तो ग्लास कप में हम देख सकते हैं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। क्यों? क्योंकि ये ट्रांसपेरेंट होता है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि three sticks are placed in open field as shown in figure, which of the following stick will be Form the shadow of equal length. Equal length की शैडो कब मिलेगी आपको? तो ये मिलेगी आपकी थर्ड में और फर्स्ट में, ठीक है। सेकंड पे अगर एकदम ऊपर होता है किसी भी ऑब्जेक्ट के तो उसकी शैडो उस टाइम सबसे छोटी होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा stick first and third. Question number 15, Nisha placed stick vertically in the playground eight fifteen A M in the morning. अगर एट फिफ्टीन ए एम पे एक स्टिक लगाई जाती है एक पार्क में, प्लेग्राउंड में, उसके बाद how will shadow is twelve noon, twelve noon पे कैसा होगा? तो ट्वेल्व नून पे देखिए जैसे जैसे सूरज ऊपर बढ़ता जाएगा और शैडो आपकी क्या होगी, छोटी होती चली जाएगी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सुबह के टाइम से एट फिफ्टीन से बारह बजे में जो शैडो होगा वो क्या हो जाएगा, स्मॉलर हो जाएगा, शॉर्टर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपको पढ़ना है और यहाँ पे आपको बताना है मटेरियल्स के बारे में। तो देखिए पहला ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट आपका क्या होता है, ग्लास होता है, और ट्रांसलूसेंट जो होता है वो आपका फ्रोस्टेड ग्लास होता है, और ओपेक यानी कि जिसके आर पार हम नहीं देख सकते वो आपका वुड होता है। ट्रांसलूसेंट क्या होता है, जिसके आसपास हल्की फुल्की लाइट पास हो सकती है। सेवनटीन नंबर, यहाँ पे आपको प्लेन मिरर में बताना है कि कौन सा आपका बनेगा रिफ्लेक्शन, तो ये बनेगा ऑप्शन नंबर बी। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी। गीता, अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, Geeta place three object made a different material, observed, she observed a bright spot of light second, but third would not get any spot. Third पे कोई आपको ऑब्जेक्ट नहीं मिलता, ऐसा क्यों होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए इसका आंसर होगा option number C, first is made up of transparent material, तो पहला ट्रांसपेरेंट मटेरियल से बना होगा और दूसरा ओपेक से, और तीसरा आपका ट्रांसपेरेंट, ओपेक या ट्रांसलूसेंट कुछ भी हो सकता है। 90 number, Riya and Priya were sitting around round table, she notice that she see their own and each other's image on the table top. The table top is made up of, तो टेबल टॉप कैसा बना हुआ है, ये पॉलिश्ड ग्लास है किसका, रेड कलर का, ठीक है। तो आपको उस पर आपका क्या दिखेगा, इमेज दिखेगा। और ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन आज का last question, Rahul place a colour plastic bottle in front of beam of torch light, then he place transparent sheet of same size and other side of the bottle, no shadow will be form on the screen. तो देखिए अगर ट्रांसपेरेंट चीज़ें हैं तो उनका शैडो नहीं बनता, ये चीज़ आप पढ़ ही चुके हैं। Second number, translucent object allow light pass through them partially. तो देखिए इसका आंसर देखिए फिर से देखिए, राहुल ने क्या किया, एक प्लास्टिक बॉटल रखी हुई है, ठीक है, ठीक है, और कलर्ड, कलर्ड है, ठीक है ना, ये कलर्ड है, ठीक। और इसके बाद इसने क्या रखी है, एक प्लास्टिक बॉटल रखी है, ठीक है, ट्रांसपेरेंट शीट रखी है। तो क्वेश्चन ये कह रहा है शैडो नहीं बन रहा, क्यों नहीं बन रहा? देखिए कलर्ड प्लास्टिक बॉटल जो है वो ओपेक मटेरियल है, ठीक है, और जब लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट होगी तो शैडो क्या होगा, स्क्रीन पे बनेगा, ठीक है। Light can pass through the transparent sheet, और लाइट क्या होगी, ट्रांसपेरेंट, इसके बाद ट्रांसपेरेंट है तो ट्रांसपेरेंट के बाद ये क्या हो जाएगी, लाइट पास हो जाएगी, तो शैडो कैसे बनेगा, नहीं बन पाएगा। तो पहला तो आपका क्या है, फॉल्स, ठीक है, फॉल्स है, ठीक है ना, शैडो नहीं बनेगा। अब second number, translucent object allow to pass through them partially, तो ये बात बिल्कुल ठीक है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन में लिखा कि शैडो नहीं बना, शैडो तो बनना चाहिए ना, क्यों बनेगा, क्योंकि यहाँ पे ये ओपेक का काम करेगा, ओपेक का काम करेगा क्योंकि ये कलर्ड है, ठीक है, लाइट इससे पास नहीं होगी आर पार, तो यहाँ पे बना है कि नो शेडो, शेडो तो बनेगा तो ये फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्त यहाँ पे वीडियो खत्म होता है। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।